आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Define coprophagy. पूछा गया है coprophagy क्या होता है। तो कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनमें क्या होता है कि पहले फूड जो है वो सिम्बायोटिकली डाइजेस्ट हो जाता है कुछ बैक्टीरियाज के वजह से, जो कि कहाँ प्रेजेंट रहते हैं, तो वो ऑर्गेनिज्म के सीकम या फिर वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स में प्रेजेंट रहते हैं। और ये क्या करते हैं, ये बैक्टीरियाज कि पहले फूड को ये डाइजेस्ट कर लेते हैं और फिर जो टफ सेलुलोज रहता है फूड में वो क्या होता है, वो ये लोग एनगल्फ करके क्या करते हैं, सिंपलर फॉर्म में प्रोड्यूस करते हैं ये बैक्टीरिया जो कि सीकम और वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स में पाया जाता है। और फिर सिंपल सेलुलोज जो है वो फीसेस यानी वेस्ट मटेरियल के साथ बाहर निकल जाता है। और जो कॉर्पोफेगस एनिमल्स होते हैं वो लोग क्या करते हैं, वो लोग इसी फेसेस को खा जाते हैं क्योंकि उन लोगों को ये सिंपल जो सेलुलोज होता है उनका जरूरत होता है, इसलिए वो अपने ही फेसेस को यानी वेस्ट प्रोडक्ट्स को खा लेते हैं ताकि सिंपल सेलुलोज उनको मिले और उनका जो लाइफ फॉर्म्स है या फिर उनको जो एनर्जी है टू रन द लाइफ वो चीज भी उनको इसी सेलुलोज से मिल सके। और यही जो स्कॉर्पोफैगी है दिखाई देता है वो मेनली लैगोमॉर्फा वाले ऑर्डर में दिखाई देता है। लैगोमॉर्फा एक ऐसा ऑर्डर है जो कि फाइलम कॉर्डेटा के अंदर आता है और क्लास मैमल्स के अंदर दिखाई देता है। क्लास मैमल्स के अंदर जो ऑर्डर लैगोमॉर्फा होता है उसी के ऑर्गेनिजम्स जो है वो अपने फीसेस को या फिर फीसेस को वो खुद खाते हैं। और फॉर एग्जाम्पल हम लोग कह सकते हैं कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो लैगोमॉर्फा में होते हैं वो है रैबिट और साथ ही में पिग। ये लोग अपने ही फीसेस को खाते हैं ताकि सेलुलोज जो है वो सिंप्लीफाइड फॉर्म में मिले और एनर्जी जो है वो उसी सेलुलोज से वो लोग गेन कर सके ताकि लाइफ प्रोसेस जो है वो आगे बढ़े।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।